चलो, next question करते हैं, question क्या कर रहा है, two blocks of mass 4 kg and 6 kg are placed in contact with each other on frictionless horizontal surface, if we apply a push on 5 newton, on the heavier mass, the force on the lighter mass will be, देखो, ये एक ground है, जो frictionless, question में बोला है न, frictionless, इसमें दो masses रखे हुए हैं, ये एक है 4 kg का और एक 6 kg का, और इसे 4 kg कह देते हैं, इसको 6 kg कह देते हैं, force आप इदर से apply कर रहे हो, force का value है 5 newton, ठीक, correct है, तो force apply किया जा रहा है, बड़े वाले heavier mass पे, heavier mass पे बोला है न, 5 newton का, तो 4 यानि lighter mass पे, कितना force apply होगा, तो इस पे action reaction होगा, मान लो इसमें N, और इदर, N लग रहा है, action और reaction, तो अगर मैं बात करूँ, अगर इस पूरे system पे अगर एक ही external force लग रहा है, क्योंकि ground का friction force 0 है, तो net force is equal to, is equal to, होगा, empty into A, तो net force external कौन से सिर्फ एक है, 5 newton का, कोई और दूसरा है नहीं, न रोकने बाला और add करने बाला, इस force में, और दूसरा empty, यानि total mass system का, system का mass लिपना है, 6 plus 4, ठीक है, 10, तो acceleration क्या आ जाएगा, 5 upon 10, it means 0.5 meter per second square, यह acceleration, दोनो बोडी, इसी acceleration से move करेंगी, रैडट साइड में, अब इसमें ध्यान से देखो, अगर इसमें, इस 4 kg वाले ब्लॉक पर, एक n newton का force लग रहा रहा है, n reaction force लग रहा है action का reaction लग रहा है तो ये कि दर लग रहा है ये right side में लग रहा है कौन लगा रहा है ये force ये six kg वाला block लगा रहा है य हैवियर block लगा रहा है lighter block पे और इसकी वजह से ये acceleration A से move कर रहा है इस case में F net is equal to m into a अप्लाई करोगे तो एफनेट सिर्फ यह एन फोर्स होगा एन और मास्क इतना है इस चोटे वाले ब्लॉक का है लाइटर मास्का फोर केजी एक्सरेलेशन कितना है पॉइंट फाइब पॉइंट 5 कितना हो जाए गया यह यह वह जाएगा टू नू न्यूटन यानि फॉइंट नू नेुटन इसको मिला और बाकि 3झी नूस फॉइंट यदि हेवियर मास्क को मिल गय है यह दोनों के भीच में वे एक्षिन एक्षन एक्शन लिएक्षेण लगेगा लाइटर और हैवियर मास के बीच वो में वो 2 Neuton का ही action reaction force लगेगा तो कौन सा option ज्यादा अप्रोप्रियेट है 2 Neuton का C वाला option ज्यादा अप्रोप्रियेट है चलो next question करते हैं